हेलो एवरीबॉडी, आज मैं आपके लिए चिकन रैमन की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये मैंने कोरियन स्टाइल में बनाया है और इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद में आपको रेस्टोरेंट से महंगे वाले रैमन ऑर्डर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी है। तो फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Tobandjan लेंगे। अगर आपके पास में Tobandjan नहीं है तो आप गोचुजांग इस्तेमाल कर लीजिए। रेसिपी को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देती हूँ। डेढ़ टेबलस्पून Tobandjan का लिया है मैंने। फिर मैं ले रही हूँ light soy sauce. Light sauce के आपको सिर्फ दो टेबलस्पून की ज़रूरत पड़ेगी और ये जितने भी Ingredients मैं यूज़ कर रही हूँ सारे आपको अमेज़ोन पर आसानी से मिल जाएंगे। फिर मैं ले रही हूँ dark soy sauce, ये भी मैं करीब डेढ़ टेबलस्पून लूँगी। आपको एक बात का ख्याल रखना है कि आप सिंथेटिक Ingredients का बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। अब इसमें आधा टेबलस्पून rice vinegar का डाल दीजिए। फिर मैं इस्तेमाल करूँगी hoisin sauce. ये ज़्यादातर बीजिंग डक में पड़ता है, लेकिन ये chicken के साथ भी बहुत ही ज़्यादा यमी होता है। इसका भी मैं आधा टेबलस्पून इस्तेमाल करूँगी। एक बात का ख्याल रखिएगा कि कोरियन खानों में Ingredients बहुत कम होते हैं, इसलिए आपको हमेशा हाई क्वालिटी Ingredients का ही इस्तेमाल करना चाहिए। अब मैं ले रही हूँ sesame oil. ये तिल का तेल है, ये भी मैं हाफ टेबलस्पून ले रही हूँ। सबको अच्छी तरीके से मिला दीजिए और इसका आधा जो है उसको आप सेपरेट करके अलग रख दीजिए, उसको हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। आपने गौर किया होगा कि मैंने नमक का इस्तेमाल नहीं किया है। इसको आप टेस्ट करके देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा नमकीन होते हैं सारे सॉसेस। अब यहाँ पर मैंने 200 ग्राम chicken के ब्रेस्ट को लिया है, इसको मैंने ऐसे स्लाइसेस में कटवा लिए हैं। आपको अगर इसमें अगर वेजिटेरियन वर्जन करना है तो आप chicken को अवॉइड कर दीजिए, इसकी जगह आप अपनी मनपसंद सब्जियों को डाल दीजिए। Chicken को sauce में मिला करके अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए और फिर इसको ढक करके हमें तकरीबन 10 मिनट का रेस्ट देना है। ये बहुत ही जल्दी पकती है, इसमें ज़्यादा मैरिनेशन का टाइम नहीं है। अब एक पैन में एक टेबलस्पून cooking oil का डालिए और आधा टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए। अब इसमें chicken के पीसेस को ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से हम चला लेंगे। ये sauce chicken में बहुत ही अच्छी तरीके से समा जाए, ये बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हाई हीट के ऊपर में एक साइड को तकरीबन दो मिनट के लिए अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। फिर इसके साइड्स को हम चेंज करेंगे। सारे साइड्स को एक एक करके चेंज करिए। इस स्टेप से chicken sauce को बहुत ही अच्छी तरीके से पकड़ लेगा। ख्याल रखिएगा कि sauce जले ना। अगर आपको ऐसा लगता है कि sauce थोड़ा जलने लगा है तो आप आंच को धीमी कर दीजिए। अब आधा कप पानी डालिए, क्योंकि ये chicken के ब्रेस्ट थोड़े मोटे हैं तो इसको हम पाँच मिनट तक मीडियम हीट पर पका लेंगे।
इसके बाद chicken के साइड्स को कंटिन्यूसली चेंज करते हुए इसके अंदर का ज़्यादातर मॉइस्चर को सुखा दीजिए, लेकिन इसको थोड़ा सा sauce रहने दीजिएगा। फिर एक लीटर पानी में एक टीस्पून नमक डाल करके इसको अच्छे से बॉईल कर लीजिए। फिर हम इसमें डालेंगे bok choy. इसको हमें सिर्फ दो मिनट तक ब्लांच करना है। अगर आपके पास में bok choy नहीं है तो आप पालक का इस्तेमाल कर लीजिए या फिर आप पत्ता गोभी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने 50 ग्राम chicken का लिया है, इसको मैं बॉइलिंग water में डालूंगी और जो sauce हमने बचा करके रखा था उसको भी मैं इसमें डाल दूंगी। इससे जो उमामी फ्लेवर होगा ना, वो बहुत ही बेहतरीन निकल कर आएगा। इसको पाँच मिनट तक बॉईल करिए। फिर इसमें करीब डेढ़ सौ ग्राम मोटे वाले noodles को डालिए। देखिए क्या होता है ना, हम लोग अक्सर जब भी noodles बनाते हैं ना तो हम लोग डायरेक्ट उसको पानी में उबालते हैं, तो noodles में वो उमामी का फ्लेवर नहीं आता है। ये मोटे noodles हैं तो इसको पकने में सात से आठ मिनट का टाइम लगेगा। एक दफ़ा ये पक जाएं तो फिर हम Ramen को अरेंज करते हैं। जैसा मैं वीडियो में दिखा रही हूँ वैसा अरेंज करिए। पहले जो सूप है उसको डालिए, फिर उसके ऊपर से noodles को डालिए। noodles को बहुत ही प्यार से और अच्छी तरीके से इस तरीके से आप सेट कर लीजिए जैसा मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। फिर bok choy को डालेंगे। Korean Food हो या जापानीज़ फूड हो, इनके खाने टेस्टी तो होते हैं, साथ में इनका प्रेजेंटेशन भी कमाल का होता है। तो आप इसे एक आर्ट समझ करके प्रेजेंटेशन करिएगा। यहाँ पर मैंने थोड़ा boiled egg लिया है, एक अंडा है, इसको भी मैं अच्छी तरीके से सेट करूँगी ताकि ये प्रिटी दिखे। फिर यहाँ पर मैं थोड़ी सी रेड चिलीज डाल रही हूँ, ये paprika है। आपके पास में हरी प्याज हो तो डेफिनेटली डालिएगा। parsley से garnish कीजिए और थम्स अप दीजिए अगर रेसिपी पसंद आई हो तो। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल को प्रेस कर दीजिए। देखने के लिए शुक्रिया। Thank you, धन्यवाद।